Hey so hello welcome back everyone to this another beautiful beautiful wonderful सा वीडियो। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले Arbitration and Conciliation Act, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं आप लोग को बता देता हूँ, यूट्यूब के कम्युनिटी सेक्शन या फिर पोस्ट सेक्शन में मैंने एक पोस्ट डाला था जहाँ पे मैंने पूछा था कि आप लोग को JIGL में कौन सा चैप्टर बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है। तो बहुत सारे बच्चों ने रिप्लाई किया एंड उन बच्चों में से जो एक टॉपिक बहुत ज़्यादा कॉमन था, मैंने तीन चैप्टर बोलने के लिए बोला था, एक चैप्टर जो बहुत कॉमन था, लगभग हर बच्चे ने इस चैप्टर के बारे में मेंशन किया है, वो है Arbitration and Conciliation. अब सरप्राइजिंग बात यह है कि मुझको ये समझ में नहीं आता Arbitration and Conciliation आप लोगों को डिफ़िकल्ट क्यों लगता है, ये मुझे पता नहीं है। लेकिन आज का वीडियो जो होगा ये Arbitration and Conciliation के ऊपर होगा एंड ये वीडियो देखने के बाद आपका जो पूरा डाउट है Arbitration and Conciliation के ऊपर, सब कुछ जो है वो निकल जाएगा एंड ज़िंदगी में आप कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। कभी भी ज़िंदगी में कभी भी आपको डाउट लग रहा है Arbitration Conciliation के ऊपर, इस वीडियो को ऑन कर लेना। आज ऑन कर सकते हो, तीन साल बाद भी ऑन कर सकते हो इस वीडियो को, ठीक है। देखना है, सुनो, देखो, समझते क्या होता था जब कभी भी हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना, जब कभी भी हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो हम लोगों ने देखा है कि बहुत केसेस में ना डिस्प्यूट हो जाता है, डिस्प्यूट हो जाता है, झगड़ा कर लेते हैं, ठीक है, कि किसी ने डिफ़ॉल्ट कर दिया कॉन्ट्रैक्ट में, जिसने प्रॉमिस किया था, किसी एक पार्टी ने शायद डिफ़ॉल्ट कर दिया, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, डिस्प्यूट हो जाता है, झगड़ा हो जाता है। तो जब डिस्प्यूट एंड झगड़ा होता है ना, तो क्या होता है, उसके लिए हमको सोल्यूशन चाहिए होता है। सोल्यूशन कौन देता था वो भी हम लोग जानेंगे। देखो, ये डिस्प्यूट 1996 से पहले अगर किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में किसी प्रकार का डिस्प्यूट हो रहा है तो पार्टीज जो है वो जाते थे सिविल कोर्ट में। कहाँ पे जाते थे? सिविल कोर्ट में जाते थे वो लोग, ठीक है। क्यों सिविल कोर्ट में जाते थे? क्योंकि उनका डिस्प्यूट जो है वो उनको निपटाना है। किसी पार्टी को सोल्यूशन चाहिए, किसी पार्टी को पनिशमेंट भी देना है, ठीक है ना। अच्छा, सिविल कोर्ट क्यों जाते हैं सर, क्रिमिनल कोर्ट क्यों नहीं जाते sir? Sir civil court and criminal court अलग अलग होता है। हाँ, सिविल कोर्ट में सिविल मैटर्स देखा जाता है। क्या देखा जाता है? सिविल मैटर्स, ठीक है, सिविल मैटर्स, छोटे मोटे मैटर्स। क्रिमिनल कोर्ट में किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, ठीक है, किसी ने बैंक लूट लिया, ठीक है, किसी ने ये तुम्हारा आतंकवादी वाला हमला कर दिया, टेररिस्ट वाले एक्टिविटीज़, ये सारा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, वो क्रिमिनल कोर्ट्स में जाता है वो चीज़। सिविल मैटर में क्या होता है, किसी ने किसी इंसान का नुकसान कर दिया, छोटा मोटा नुकसान कर दिया, या फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट किया था जो टूट गया, है ना, ये ये सारे मैटर्स जाते हैं सिविल कोर्ट्स में। अच्छा, अब जब सिविल कोर्ट में मैटर जाता था ना, तो दिक्कत ये आता था कि सिविल कोर्ट में भाई मेरे तीन चीज़ें आते थे, प्रॉब्लम्स, तीन प्रॉब्लम्स आते थे, ठीक है। सिविल कोर्ट में थ्री प्रॉब्लम्स। पहला प्रॉब्लम ये आता था कि सर सिविल कोर्ट में ना बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। अब जब बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है तो ये एक प्रकार का ड्रॉबैक है, नेगेटिव पॉइंट है सिविल कोर्ट में कि भैया बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। आज तुमने केस फाइल किया, तुम्हारा जजमेंट आएगा दो साल बाद, समझ में आया ना, बहुत लंबा खींचते हैं, तो टाइम कंज्यूमिंग है। दूसरा है कॉस्टली है, तुमको कोर्ट का फीस पेमेंट करना है और उसके साथ साथ तुम्हारे वकील का भी फीस पेमेंट करना है, तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है, तो पैसा लगता है, बहुत ज़्यादा पैसा लगता है कोर्ट में अगर तुम जाओगे तो कॉस्टली मैटर है, ठीक है ना। लास्ट में तीसरा जो प्रॉब्लम हम लोगों ने देखा है कि इसमें एफर्ट लगता है, एफर्ट लगता है इंटू हंड्रेड, मतलब बहुत ज़्यादा एफर्ट एफर्ट लगता है। तुमको जब कभी भी कोर्ट बुलाएगा तुमको हाजिर होना पड़ेगा, ठीक है, with documents, with evidences, this and that, तो बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है इसमें। ये एक प्रॉब्लम है, ये एक प्रॉब्लम है कि नहीं, ये एक क्या है बताओ सर, ये एक प्रॉब्लम है। तो अगर ये एक प्रॉब्लम है, इसका एक सोल्यूशन भी चाहिए होता है। तो 1996 में 1996 में एक सोल्यूशन लाया गया। क्या लाया गया बताओ? सोल्यूशन लाया गया 1996 में। और वो सोल्यूशन था क्या बताओ? सोल्यूशन था सर, ये जो सोल्यूशन है ना, वो सोल्यूशन बवाल वाला सोल्यूशन था। वो सोल्यूशन था हमारा arbitration, arbitration and conciliation. Arbitra conciliation बाद में देखेंगे हम लोग, arbitration देखो, Arbitration Act, ठीक है, या फिर arbitration लॉ लिखते हैं हम लोग। Arbitration लॉ लाया गया कहाँ पे? 1996 में। एक्चुअली Arbitration Act आया था, Arbitration and Conciliation Act 1996, ये दोनों एक साथ आते हैं, ठीक है ना। Arbitration and Conciliation Act कितना बताओ? 1996। अभी हम लोग Arbitration देख रहे हैं तो हम लोग सिर्फ Arbitration लिखा है मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो Arbitration का पिक्चर जो है ना, यहाँ से उसका पिक्चर स्टार्ट होता है, यहाँ से उसका स्टार्ट होता है कि भैया Arbitration लाया क्यों गया है, Arbitration जो है ये क्या हेल्प करता है, वो कौन सा लॉ था जो पहले हम लोगों ने लाया था और वो जो डिफेक्टिव था या फिर बहुत दिक्कत था एंड जिसको अभी हम लोग यहाँ पर इम्प्रूव कर रहे हैं बाय Arbitration. तो सिंपल चीज़ है कि पहले अगर कोई डिस्प्यूट होता था तो हम लोग जाते सिविल कोर्ट में और वहाँ पे क्या क्या होता था, टाइम कंज्यूमिंग है, कॉस्टली है एंड एफर्ट बहुत ज़्यादा लगता है, एफर्ट इंटू हंड्रेड लगता है। तो इसका सोल्यूशन है Arbitration लॉ 1996।
क्या समझ में आ रहा है? ठैन टडान, ये इंट्रोडक्शन है अपना arbitration लॉ 1996 या फिर arbitration conciliation act 1996। समझ में आ चुका है? अच्छा, इसमें एडवांटेजेस क्या है? इसमें तीन एडवांटेजेस है, तीन एडवांटेजेस है। एक है less time consuming, less time consuming. आपको जो है ना आपका सोल्यूशन एक दिन में भी मिल सकता है, एक घंटे में भी मिल सकता है, एक वन वीक में भी मिल सकता है, वन मंथ में भी मिल सकता है। समझ में आया ना? ये डिपेंड करता है आपने किस प्रकार का arbitration करना है, ठीक है। वो हम लोग आगे जाके सीखेंगे कि arbitration कैसे करते हैं, लेकिन अभी समझ लो कि इसका टाइम कंज्यूमिंग जो है ना बहुत कम है, लेस टाइम कंज्यूमिंग है, ये कभी भी आप जो है इसका सोल्यूशन निकाल सकते हो, ठीक है। समझ में आ चुका है? कॉस्टली तो है ही नहीं, लेस कॉस्ट, बहुत कम पैसा लगता है इसमें arbitration में, ठीक है। जो आर्बिट्रेटर बनता है, जो आपका arbitration करवाता है, उसको थोड़ा बहुत फीस देना पड़ता है आपको, एंड बाकी जो है वो हो जाता है, इतना ज़्यादा कंज्यूमिंग नहीं है, कॉस्टली नहीं है, ठीक है। लास्ट में है बहुत लेस लगता है एफर्ट, तो एफर्ट आपको कम देना है कहाँ पे, arbitration में। तो ये हो गया अपना advantages of what arbitration over going to any kind of civil court. समझ में आ रहा है? एक चीज़ बहुत ध्यान देना है, arbitration जो है ना, इसमें कौन से मैटर्स हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, which matters can we solve through arbitration, which matters, which matters can we solve. तो सारे प्रकार के सिविल मैटर्स जो होगा, सारे प्रकार के सिविल मैटर्स तुम सॉल्व कर सकते हो arbitration के थ्रू। तो सिविल कोर्ट में जितने भी केसेस जाते हैं वो arbitration के थ्रू भी सॉल्व हो सकते हैं। क्या ये समझ में आ रहा है? कुछ बहुत एग्जेम्पशंस हैं, वो अलग है, वो आपको ध्यान नहीं देना है अभी, आपको सिर्फ ये समझना है कि arbitration की मदद से हम लोग सिविल मैटर्स जो है, सिविल डिस्प्यूट्स जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। क्या बताओ, सिविल मैटर्स या फिर सिविल डिस्प्यूट्स हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। समझ में आ चुका है? इतना समझ में आ चुका है? ओके, अब देखो arbitration समझते हैं हम लोग। Arbitration क्या बताओ, arbitration. अच्छा, एक चीज देखो, ये जो arbitration है, ट्रेशन, ये एक प्रकार का प्रोसीजर है। क्या है बताओ? Procedure to solve disputes. Arbitration का प्रोसीजर क्या है सॉल्व करने का? देखो arbitration में ना जो डिस्प्यूट सॉल्व करता है वो है दो बंदे। पहला बंदा होता है जिसको हम लोग कहते हैं इंडिविजुअल दूसरा बंदा या फिर दूसरा कैटेगरी जो हम लोग कह सकते हैं वो है, वो है क्या बताओ, पैनल। ठीक है, वो क्या है बताओ ना, पैनल, वो होता है पैनल। अब देखो इंडिविजुअल जो बंदा होता है ना उसको हम लोग कहते हैं आर्बिट्रेटर, और पैनल जो है उसको हम लोग कहते हैं आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल। क्या बताओ, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल। एक चीज बहुत अच्छे से समझना है आपको कि आप चाहे तो आर एक इंडिविजुअल अपॉइंट करके आपका केस सॉल्व कर सकते हो, या आप चाहो तो एक पैनल भी रखवा सकते हो, पैनल भी आप रख सकते हो, एक ट्रिब्यूनल भी बना सकते हो। इंडिविजुअल में बन, बनता है, बैठता है एक बंदा, ये आपको पता ही है। लेकिन जो आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल है, हमेशा याद रखना यहाँ पे सिर्फ ऑड नंबर्स बैठेंगे, ऑड नंबर्स, जैसे कि three, five, seven, nine, eleven, thirteen, ऐसे। समझ में आ रहा है, ये ऑड नंबर्स बैठेंगे। क्यों, मैं समझाता हूँ आपको। आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल में क्या होता है, ऑड नंबर्स क्यों बैठता है, यहाँ पे एक इंसान, यहाँ पे दूसरा इंसान, यहाँ पे एक इंसान, यहाँ पे अगर थ्री का मैं एग्जांपल लूँ, यहाँ पे एक इंसान, यहाँ पे दूसरा इंसान, और यहाँ पे और एक इंसान। हमेशा याद रखना होता क्या है कि किसी भी केस में अगर डिस्प्यूट है तो मिनिमम दो पार्टीज तो रहेगा ना। तो पार्टी वन क्या करता है, पार्टी वन, पार्टी वन क्या करता है, वो एक बंदे को चूज करके लेकर आता है, कोई भी इंडिविजुअल को चूज करके लेकर आता है कि ये मेरा आर्बिट्रेटर है। पार्टी टू जो है, पार्टी टू जो है वो एक बंदे को अपॉइंट करके लेकर आता है। क्या बताओ, वो एक बंदे को अपॉइंट करके लेकर आता है। कौन बताओ, पार्टी टू। अब दोनों पार्टी का जो ये बंदा है, ये एक आर्बिट्रेटर है, ये एक आर्बिट्रेटर है, ये दोनों आर्बिट्रेटर मिलके, समझ में आ रहा है, ये दोनों आर्बिट्रेटर मिलके एक कॉमन बंदे को लेकर आता है, एक न्यूट्रल कॉमन बंदे को लेकर आता है। इन दोनों पार्टी का आर्बिट्रेटर एक न्यूट्रल बंदे को लेकर आता है। किसको लेकर आता है, एक न्यूट्रल बंदा, न्यूट्रल बंदे को लेकर आता है। ये न्यूट्रल बंदा जो है इसको कहा जाता है प्रिंसिपल आर्बिट्रेटर। प्रिंसिपल आर्बिट्रेटर, इसको क्या कहा जाता है, प्रिंसिपल आर्बिट्रेटर, ये समझना। अब ये न्यूट्रल बंदा चाहिए क्यों, देखो सिंपल चीज है, इस बात को समझना है।
जब दो पार्टी दो बंदे लेकर आएंगे तो ये पार्टी, इस पार्टी ने जो इस बंदे को लेकर आया, देखो इस पार्टी ने जिस बंदे को लेकर आया, जो अपना आर्बिट्रेटर लेकर आया, ये तो इस पार्टी का बेनिफिट के लिए वो सोचेगा ना। अब इस पार्टी ने इस आर्बिट्रेटर को लेकर आया, ये आर्बिट्रेटर भी इसी पार्टी के बेनिफिट के लिए सोचेगा। लेकिन अपने को चाहिए डिस्प्यूट सॉल्व करना। दोनों पार्टी, अगर दोनों पार्टी के जो arbitrators है वो अपने अपने पार्टी को सपोर्ट करेगा तो डिस्प्यूट कैसे सॉल्व होगा। इसलिए दोनों पार्टी एक न्यूट्रल बंदे को लेकर आता है, दोनों आर्बिट्रेटर एक न्यूट्रल बंदे को लेकर आता है जिसको कहा जाता है प्रिंसिपल आर्बिट्रेटर। फिर जाके ये तीनों मिलके तीनों मिलके डिसाइड करता है, डिसीजन जो है वो आता है। समझ में आ रहा है कि किसका गलती है, किसका गलती नहीं है, किस प्रकार का कंपेंसेशन होने वाला है, किस प्रकार का पनिशमेंट, कंपेंसेशन जो कुछ भी है वो ये तीन बंदे मिलके देते हैं। अगर आपको इतना झमेला नहीं चाहिए कि तीन बंदा कैसे, तो आप एक बंदे से भी काम चला सकते हो। क्या बताओ, आप एक बंदे से भी काम चला सकते हो। एक बंदा भी तुम्हारा पूरा प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर सकता है। एक बंदे को लेकर आ जाओ। अब ये जो एक बंदा रहेगा, ये जो एक बंदा रहेगा ना, ये जो एक बंदा रहेगा यहाँ पे, ये हमेशा याद रखना, ये दोनों पार्टी के सहमति से ये बंदा आएगा। समझ में आया? दोनों पार्टी के सहमति से ये बंदा आने वाला है। समझ में आ रहा है? अब ये arbitration के बारे में तुमको समझ में आ चुका है कि arbitration होता कैसे है। अब हम लोग प्रोसेस देखेंगे कि कैसे हम लोग इस इंडिविजुअल को अपॉइंट करेंगे, क्या रूल्स रहेगा, कैसे हम लोग इस पैनल को अपॉइंट करेंगे, क्या रूल्स रहेगा। और अगर हम लोग इस पैनल को अपॉइंट ही नहीं कर पाए, हम हम और या फिर इस इंडिविजुअल को अपॉइंट ही नहीं कर पाए, जो डिस्प्यूटेड पार्टीज है वो अगर इनकैपेबल है पैनल को अपॉइंट करने में या फिर इंडिविजुअल को अपॉइंट करने में, उनसे हो ही नहीं रहा है, ठीक है, तो क्या होगा उस केस में, क्या होगा वो भी हम लोग देखने वाले। क्या ये समझ में आ रहा है? अब तक यहाँ तक पूरा क्लियर है कि नहीं, पहले ये बताओ। यहाँ तक सब कुछ क्लियर है भाई मेरे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत ज़्यादा बवाल हो रहा है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग एड्रेस करेंगे ना, वो क्वेश्चन है द प्रोसेस. क्या बताओ? The process of the process of arbitration, process of arbitration देखने वाले हम लोग। देखो सिंपल चीज़ है, प्रोसेस ऑफ arbitration में अपने को क्या क्या पता है पहले वो बताओ। सर अपने को इतना पता है कि जो arbitration जो वाला चीज़ होता है वो हम लोग सिविल कोर्ट से बेटर होता है। सिविल कोर्ट जो है बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, इसमें टाइम कंज्यूम खर्चा भी कम होता है, लेस एफर्ट्स भी देना होता है, तो arbitration बेस्ट है। अपॉइंट करने के लिए क्या क्या अपॉइंट कर सकते हैं हम लोग, या तो इंडिविजुअल अपॉइंट कर सकते हैं या तो हम लोग पैनल अपॉइंट कर सकते हैं, है ना। तो ये अपने को पता है, ये इतना तो अपने को पता चल चुका है कि क्या क्या हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो क्या कैसे हम लोग अपॉइंट करेंगे वो भी तो देखना होगा, वो भी तो जानना होगा, अपॉइंट कैसे करना है। सिंपल प्रोसेस है। देखो 1996 के बाद, ये तो एक्ट आया गया 1996 के बाद ना, कोई भी बंदा अगर कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, कोई भी पार्टी, कोई भी दो पार्टी या फिर दो, दो से ज़्यादा भी हो सकता है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, वो अपने कॉन्ट्रैक्ट में एक क्लॉज ऐड कर सकते हैं, क्लॉज ऐड कर सकते हैं। क्लॉज मतलब प्रोविजन, ठीक है, वो ऐड कर सकते हैं। उस प्रोविजन का नाम होता है arbitration क्लॉज। क्या बताओ, क्या बताओ, arbitration क्लॉज। मतलब कॉन्ट्रैक्ट जब हम लोग बना रहे हैं तभी हम लोग arbitration क्लॉज जो है वो लिख सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट में कि अगर बाई चांस हमारे बीच में किसी भी प्रकार का डिस्प्यूट हुआ तो वो arbitration से सॉल्व होगा। ये हम लोग ऐड कर सकते हैं हमारे कॉन्ट्रैक्ट में, एक क्लॉज ऐड कर सकते हैं जिसको हम लोग कहते हैं arbitration क्लॉज। उस क्लॉज में लिखा क्या होगा? उस क्लॉज में लिखा होगा कि फ्यूचर में we have any kind of conflict, we will solve this by arbitration. समझ में आ चुका है? हाँ sir, by chance, by chance मैं ना, मैं वो ड्यूरिंग बिफोर जब मैं कॉन्ट्रैक्ट ड्राफ्ट कर रहा था तब मैंने नहीं लिखा है, अब डिस्प्यूट हो चुका है। अगर आपका डिस्प्यूट हो चुका है और आपके कॉन्ट्रैक्ट में कुछ भी मेंशन्ड नहीं है, आपका डिस्प्यूट हो चुका है, आपके कॉन्ट्रैक्ट में कुछ भी मेंशन नहीं है रिगार्डिंग arbitration, तो चिंता नहीं करना है। तो आपको चिंता नहीं करना है, क्यों? We can make an agreement. Dispute हो चुका है, ठीक है, clause was not inserted, question यहाँ पे लिखते हैं ना, clause, clause was not inserted before. तो क्या करेंगे हम लोग, अग्रीमेंट कर सकते हैं, एक अग्रीमेंट बना सकते हैं। हम लोग डिस्प्यूट के वक्त ही एक अग्रीमेंट ड्राफ्ट कर सकते हैं, एक अग्रीमेंट बना सकते हैं। We can make an agreement after the dispute, agreement after the dispute, after the dispute to solve, to solve बताओ ना, टू सॉल्व क्या, क्या सॉल्व करेंगे? The issue, जो भी इशू हो रहा है, the issue through arbitration.
क्या समझ में आ रहा है? इतना समझ में आ रहा है? तो या तो आप कॉन्ट्रैक्ट के पहले बिफोर, डिस्प्यूट से बिफोर, डिस्प्यूट के बिफोर भी तुम जो है, डिस्प्यूट के बिफोर भी तुम कर सकते हो, डिस्प्यूट के आफ्टर भी तुम कर सकते हो, डिस्प्यूट के आफ्टर भी तुम क्लॉज ऐड कर सकते हो। क्या बताओ ना, डिस्प्यूट के बाद क्लॉज ऐड नहीं होगा, उसमें अग्रीमेंट अलग से एक अग्रीमेंट होगा। एंड डिस्प्यूट से पहले हम लोग जब एग्रीमेंट बनाते हैं, जब कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं, हम लोग ड्राफ्ट करते हैं, वहाँ पे एक क्लॉज ऐड करते हैं। इतना समझ में आ रहा है? एकदम लेमन्स टर्म में मैंने समझा दिया तुमको, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। अच्छा सुनो, देखो ये जो हम लोग आर्बिट्रेटर अपॉइंट करेंगे ना, इतना तो सर अपने को समझ में इतना तो आ चुका है कि हम लोग आर्बिट्रेटर अपॉइंट करेंगे। डिस्प्यूटेड पार्टीज अपॉइंट करेगा, या तो इंडिविजुअल अपॉइंट कर सकता है या तो पैनल अपॉइंट कर सकते हैं वो लोग। अच्छा, लेकिन किस बंदे को, किस बंदे को अपॉइंट करेंगे as arbitrator? Who can be an arbitrator? ये है क्वेश्चन मार्क कि कौन बंदा बन सकता है arbitrator. Who is that person who can be an arbitrator, ये है क्वेश्चन मार्क। तो आर्बिट्रेटर जो है ना, कोई भी बन सकता है, एनीबडी, एनीबडी। सर मेरे, मैं अपने घर के कुक को भी आर्बिट्रेटर बना सकता हूँ? यस, कोई भी बंदा बन सकता है। सर मेरे घर के कार के ड्राइवर को भी बना सकता हूँ? हाँ, आर्बिट्रेटर वो भी बन सकता है। लेकिन नॉर्मली आर्बिट्रेटर बनता कौन है वो मैं तुमको समझा देता हूँ। सुनो, ये डिपेंड करता है on the nature of the contract, nature of the contract. देखो अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि कौन आर्बिट्रेटर बन सकता है, आंसर है कोई भी आर्बिट्रेटर बन सकता है। लेकिन ये अगर क्वेश्चन पूछा जाए which is the best suitable person to be an arbitrator, बताओ ना, क्वेश्चन अगर ऐसा हो कि which is the best suited person, which is the best suited person, which is the best suitable person to become an arbitrator, तो वो डिपेंड करता है नेचर ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। पकड़ लो तुम, देखो कॉन्ट्रैक्ट तो कुछ भी हो सकता है ना, कॉन्ट्रैक्ट कुछ भी हो सकता है, इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, ठीक है, मेडिकल से रिलेटेड कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, ठीक है, मेडिकल से रिलेटेड कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, वुड से रिलेटेड कोई कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है कि वुड का खरीदा बेचा बेचनी बेचना खरीदा बेची जो है वो उसके हिसाब से एक कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। कॉन्ट्रैक्ट का तो कुछ मतलब ऐसा तो लिमिटेड नहीं है ना कि कॉन्ट्रैक्ट किस प्रकार का हो सकता है, कॉन्ट्रैक्ट बहुत प्रकार का हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे which is the best suitable person, अगर मैं तुमको पूछूं बेस्ट सूटेड पर्सन, तो वो डिपेंड करता है अपना नेचर ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर। ये डिपेंड करता है नेचर ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर। अगर आपका इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्ट है तो ऑब्वियस सा बात है जो आर्बिट्रेटर आप लोग अपॉइंट करोगे, जो आर्बिट्रेटर आप लोग अपॉइंट करोगे उसका बैकग्राउंड जो है, उसका बैकग्राउंड इंजीनियरिंग का होना चाहिए, तब ना जाके तुम्हारा वो लोग समझेंगे। तुमने जो कॉन्ट्रैक्ट किया वो अगर पकड़ लो इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्ट किया, तुमने एक मेडिकल वाले स्टूडेंट को बना लिया है आर्बिट्रेटर, तो वो कैसे वो इसका सोल्यूशन दे सकता है। तो बेस्ट सूटेबल बंदा कौन हो सकता है? सूटेबल बंदा वो हो सकता है जिसका नेचर होगा, उस कॉन्ट्रैक्ट का नेचर जो है उसके हिसाब से। तो आप मेडिकल वाले कॉन्ट्रैक्ट में तो इंजीनियर को नहीं बना सकते, सूटेबल नहीं होगा ना। वैसे बना सकते हो कि नहीं? हाँ, इंजीनियर मेडिकल वाले कॉन्ट्रैक्ट में इंजीनियर भी बन सकता है एज ए आर्बिट्रेटर, आपकी मम्मी भी बन सकता है, आपके पापा भी बन सकता है, प्रोवाइडेड that जो पार्टीज़ हैं वो सहमति दे रहे हैं, वो अग्री कर रहे हैं कि ठीक है कि हाँ ये आर्बिट्रेटर बनेगा, तो आर्बिट्रेटर पार्टीज डिसाइड करते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि कौन सा बंदा सबसे सूटेबल रहेगा for becoming an arbitrator, then you have to answer it depends upon the nature of the contract. And example के तौर पे कि मेडिकल का कॉन्ट्रैक्ट में मेडिकल वाले बंदे बनेंगे एज अ आर्बिट्रेटर, है ना, इंजीनियरिंग की कॉन्ट्रैक्ट में इंजीनियरिंग वाले बंदे बनेंगे as an arbitrator, so that वो लोग डिसीजन जजमेंट अच्छे से दे पाए। क्या ये समझ में आ रहा है? ठीक है, एक बात हमेशा याद रखना, हमें हमेशा याद रखना कि जो आर्बिट्रेटर, जो आर्बिट्रेटर, ध्यान दो भाई मेरे, जो आर्बिट्रेटर डिसीजन सुनाता है ना, उस आर्बिट्रेटर का डिसीजन को हम लोग कहते हैं अवार्ड। हम समझ में आ रहा है? जो डिसीजन सुनाया जाता है उसको हम लोग कहते हैं अवार्ड। अवार्ड का बहुत अलग अलग प्रकार के नेचर होते हैं, अलग अलग प्रकार के नेचर होता है, समझ में आ रहा है? और जो ये आर्बिट्रेटर तुम्हारा काम करके देगा तुमको, इसका फीस क्या होगा? इसका फीस हमेशा तुम्हारे Arbitration agreement जो होगा ना उसमें मेंशन्ड होगा। अच्छा एक बात बताओ, तुम जो आर्बिट्रेटर को अपॉइंट करोगे उसको भी तो बोलना है ना कि हाँ मैं एज एन आर्बिट्रेटर बैठूंगा, या फिर एज एन आर्बिट्रेटर मतलब मैं सिलेक्ट होता हूँ, मैं ये हाँ, जो है राज़ी होता हूँ, मैंने अपना कंसेंट दे रहा हूँ कि ठीक है मैं आर्बिट्रेटर बनूंगा। तो ये भी तो एग्रीमेंट में लिखा होगा ना, consent of the person who wants to be an arbitrator. तो वहाँ पे उसके फीस भी मेंशन होगा, मेंशन इन द कॉन्ट्रैक्ट या फिर अग्रीमेंट। देखो कॉन्ट्रैक्ट तो अगर बिफोर तुम्हारा डिस्प्यूट है तो कॉन्ट्रैक्ट होगा, उसके बाद तो तुम अग्रीमेंट करोगे ना डिस्प्यूट के बाद, अगर तुम इलेक्ट कर रहे हो किसी भी बंदे को एज एन आर्बिट्रेटर। क्या ये समझ में आ रहा है? इतना क्लियर है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, इतना पूरा एकदम प्रॉपरली क्लियर हो चुका है। हाँ जी। अच्छा, जो जजमेंट, जो जजमेंट आर्बिट्रेटर सुनाता है, जैसे हम लोग नहीं कहते कि कोर्ट ने जो जजमेंट सुनाया उसको हम लोग कहते हैं क्या बताओ ना, उसको हम लोग कहते हैं बताओ क्या, डिक्री या फिर ऑर्डर। हम लोग कहते हैं ना कोर्ट ने जो जजमेंट सुनाया उसको हम लोग डिक्री या फिर ऑर्डर, और जो आर्बिट्रेटर जजमेंट सुनाता है उसको हम लोग कहते हैं अवार्ड। क्या बताओ, जो आर्बिट्रेटर जजमेंट सुनाता है उसको हम लोग कहते हैं अवार्ड, ठीक है। अच्छा, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो आपको पूछना है, आपको डरना नहीं है, आपको पूछना है कि सर एक बात बताओ, अभी ये जो अवार्ड है ना, या फिर ये जो अग्रीमेंट है, ये जो अग्रीमेंट होगा या फिर अवार्ड होगा, इसका लैंग्वेज क्या होगा? लैंग्वेज क्या होगा? लैंग्वेज होगा as agreed by the parties. Parties ने जो अग्री किया वही होगा लैंग्वेज। अच्छा एक चीज समझना, पार्टीज में बंगाली लोग हैं, मराठी है, पंजाबी है, या आपके क्रिश्चियंस भी हो सकते हैं एज अ रिलीजन। तो बंगाली भी क्रिश्चियंस हो सकते हैं, मराठी भी क्रिश्चियन हो सकते हैं, पंजाबी भी क्रिश्चियन, लेकिन इनका तो एक रीजनल डायलेक्ट है ना, रीजनल डायलेक्ट है इनका ऑलरेडी, रीजनल डायलेक्ट है। पंजाबी का जो है रीजनल डायलेक्ट है, मराठी का रीजनल डायलेक्ट, बंगाली का भी रीजनल डायलेक्ट है। अगर ये लोग चाहे तो अपने अपने डायलेक्ट में कॉन्ट्रैक्ट ड्राफ्ट कर सकते हैं, अपने अपने भाषा में। बंगाली की भाषा में अगर कॉन्ट्रैक्ट उनको ड्राफ्ट करना है, पार्टीज अग्री करे, दोनों पार्टी अग्री करे, हाँ बंगाली में ड्राफ्ट होगा तो बंगाली में ड्राफ्ट होगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। रीजनल लैंग्वेज में भी हो सकता है। और अवार्ड जो आएगा ना वो भी उसी रीजनल लैंग्वेज में होगा अवार्ड।
समझ में आ रहा है? उसी रीजनल लैंग्वेज में अवार्ड आ सकता है। कोई टेंशन वाली बात, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सर पार्टी में ना, सर एक बात बताओ ना सर, सुनो ना सर, आप मैं अब मैं आपको पूछता हूँ सर, सुनो, पार्टीज में अगर बंगाली एंड मराठी दोनों इंक्लूडेड है तो क्या होगा, तो कौन से लैंग्वेज में हम लोग करेंगे? इसका आंसर, सिंपल आंसर ये है, जो भी पार्टीज अग्री कर रहे हैं उस लैंग्वेज में होगा। अब पार्टीज जो है अग्री कर सकते हैं, दोनों दो, दोनों दो प्रकार के, दो अलग अलग जगह के हैं, दो अलग अलग रीजनल डायलेक्ट है, लेकिन वो लोग अग्री कर सकते कि इंग्लिश में होगा। तो अगर वो लोग अग्री कर रहे हैं कि इंग्लिश में होगा तो इंग्लिश में होगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। तो लैंग्वेज हमेशा याद रखना, arbitration में लैंग्वेज वो डिपेंड करता है as agreed by the parties, जो पार्टीज अग्री करेंगे वो। समझ में आ चुका है? अच्छा, यहाँ तक सर बहुत बवाल, बहुत ज़्यादा क्लियर है सर। और एक चीज़ बताओ सर, आपने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि ये arbitration, arbitration तो ठीक है, अगर हमने आर्बिट्रेटर अपॉइंट ही नहीं कर पाए, हम जो पार्टीज़ है ना, हमने आर्बिट्रेटर अपॉइंट ही नहीं कर पाए तो क्या होगा? केस लिखो फटाफट, लिख लिख डालो, ये पूरा लिखना है तुमको, ठीक है। Case when parties failed fail to appoint, appoint कौन बताओ? आर्बिट्रेटर या फिर ट्रिब्यूनल। एक सिंगल बंदा है तो आर्बिट्रेटर, और दो तीन, दो नहीं सॉरी तीन या फिर ऑड नंबर्स है तो ट्रिब्यूनल, है ना। तो तो क्या होगा? बहुत बड़ा है क्वेश्चन मार्क, बताओ भाई मेरे, तो क्या हो सकता है बताओ। हाँ जी, ये नया चीज़ है, नया चीज़ देखने वाले भाई बा भाई हम लोग नया चीज़ देखने वाले, देखो फटाफट। तो ना एक बंदा आता है रेस्क्यू करने के लिए। अगर आप लोग इतना नाकाम हो, नाकामयाब हो चुके हो कि आप लोग आर्बिट्रेटर ही अपॉइंट नहीं कर पा रहे हो, दोनों पार्टीज अग्री ही नहीं कर पा रहे हैं किसी भी एक पर्टिकुलर चीज़ में, तो एक बंदा आता है टू रेस्क्यू। बंदे का नाम है आर्बिट्रल arbitration इंस्टीट्यूशन। ये एक इंस्टीट्यूशन है, बंदे का नाम क्या बताओ? Arbitration इंस्टीट्यूशन, ठीक है। और जब भी arbitration इंस्टीट्यूशन आएगा तो arbitration इंस्टीट्यूशन का अलग अलग टाइप्स है, ग्रेड किया गया है उनको, grade A, grade B, grade C, grade D, ऐसे करके अलग अलग, ठीक है। तो arbitration इंस्टीट्यूशन को ग्रेडेड किया जाता है graded by the, बताओ इससे भी बड़ा एक बंदा होता है, कौन बताओ? हाँ, arbitration council of India, council of India, ठीक है। तो arbitration इंस्टीट्यूशन जो है, arbitration इंस्टीट्यूशन जो है, इनको ग्रेड किया जाता है by arbitration council of India, ठीक है। कैटे ग्रेड में जैसे कि ग्रेड का मतलब होता है अलग अलग कैटेगरीज बनाते हैं, जैसे कि होगा grade A, grade B, grade C, इस प्रकार के ग्रेडेड सिस्टम में इसका होता है एग्जिस्टेंस, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है, क्लियर है? हाँ जी, ओके। ये जो arbitration काउंसिल ऑफ इंडिया है, इसके बारे में थोड़ा हम लोग पढ़ते हैं। देखो, arbitration council of India, okay, क्या देख रहे हैं हम लोग? Arbitration काउंसिल ऑफ इंडिया हम लोग देख रहे हैं, arbitration council of India, RB, arbitration council of India. Arbitration council of India के बारे में थोड़ा बहुत हम लोग देखेंगे। ये क्या है? ये एक बॉडी कॉर्पोरेट है। बॉडी कॉर्पोरेट मतलब सर, बॉडी कॉर्पोरेट आप लोग कंपनी लॉ में सीखोगे, ठीक है, समझ में आ रहा है। बॉडी कॉर्पोरेट है मतलब, बॉडी कॉर्पोरेट मतलब जिसका एक कॉमन सील हो, जिसका एक सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस हो, एक बॉडी कॉर्पोरेट जिसका कॉमन सील हो, उसका लीगल एग्जिस्टेंस हो, और तो और जिसके पास कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है to sue and also to be sued, to enter into contracts, वो लोग कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, समझ में आ रहा है। तो वो होता है बॉडी कॉर्पोरेट, जो कि आप लोग कंपनी लॉ में सीखोगे, ठीक है। अच्छा, दूसरा देखो, इसमें कौन कौन बैठते हैं पता है? एक चेयरमैन बैठता है, वन चेयरमैन, एक चेयरमैन बैठेगा पांच मेंबर्स के साथ, पांच मेंबर्स के साथ बैठेगा एक चेयरमैन, पांच मेंबर्स के साथ बैठेगा एक चेयरमैन। ये जो चेयरमैन है इसका टेन्योर क्या रहता है? इसका टेन्योर रहेगा तीन साल और सेवेंटी इयर्स ऑफ एज, तीन साल या फिर सेवेंटी ईयर्स ऑफ एज। इसका मतलब ये होता है, पकड़ लो इसने इसको अपॉइंट, किसी भी बंदे को अपॉइंट किया गया six seventy years of age, whichever is earlier, ठीक है, ये दोनों में earlier, which ever is earlier. क्या इतना याद रख पाओगे? कोई टेंशन वाली बात नहीं है, विच एवर इज अर्लियर, ठीक है। जैसे कि सर इसका मतलब समझाओ ना सर, थोड़ा बहुत मतलब समझा दो ना सर। देखो मतलब कोई भी इंसान अगर उसको तुमने अपॉइंट किया at sixty nine years of age, वो कितना साल बैठेगा? एक ही साल बैठ पाएगा, वन ईयर बैठ पाएगा। क्यों? क्योंकि उसका सेवेंटी हो जाएगा ना, सेवेंटी हो गया तो उसको निकाल डालो। सर उसका तो तीन साल ख़त्म नहीं हुआ तो क्या हो गया, सेवेंटी हो गया ना, विच एवर इज़ अर्लियर, समझे? कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और जो फाइव मेंबर्स है ना, इनका क्या होता है, इनका भी थ्री इयर्स है, थ्री इयर्स, और यहाँ पे सेवेंटी ईयर है ना, लेकिन इनके लिए है sixty seven years, years of age, whichever is earlier, ठीक है। हाँ जी, ओके। ये है arbitration काउंसिल ऑफ इंडिया। ये क्या करता है? Arbitration काउंसिल ऑफ इंडिया जो है ना, ये पूरा देख रेख करता है arbitration इंस्टीट्यूशन का, ठीक है। ये देख रेख करता है किसका? Arbitration इंस्टीट्यूशन का। इसको ग्रेड करता है, arbitration इंस्टीट्यूशन को ग्रेड कौन करता है? By the arbitral tribunal, arbitral council of India, ठीक है। Arbitration इंस्टीट्यूशन को ग्रेड करता है by the arbitral tribunal of India. अच्छा सुनो, ये जो arbitration, arbitration इंस्टीट्यूशन है, इसको अपॉइंट कौन करता है पता है? इनको अपॉइंट कौन करता है पता है? हाँ जी, इनको अपॉइंट करते हैं बाय दो इंसान। दो इंसान नहीं होता है, लेकिन मैं इंसान के तौर पे तुमको बता रहा हूँ सो that तुमको याद रहे। बाय दो लोग, दो लोग अपॉइंट करते हैं। एक होता है हाई कोर्ट, दूसरा होता है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, high court and supreme court. अच्छा, हाई कोर्ट जिस आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशन को, arbitration इंस्टीट्यूशन को अपॉइंट करते हैं ना, वो सारे मैटर्स देखते हैं, एक्सक्लूडिंग वो वाले मैटर्स जो सुप्रीम कोर्ट ने किसी दूसरे आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशन को बना के रखा है उसके, उस मैटर्स को देखने के लिए। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट जिन arbitration इंस्टीट्यूशन को बनाते हैं ना, वो arbitration इंस्टीट्यूशन सिर्फ इंटरनेशनल मैटर्स देखते हैं, और जो नेशनल मैटर होता है वो सारा उन इंस्टीट्यूशन, आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशन देखता है जो हाई कोर्ट ने बनाया रखा, बना के रखे हैं। समझ में आ रहा है? इंटरनेशनल मैटर यहाँ पे आता कैसे? इंटरनेशनल मैटर यहाँ पे आता कैसे? जब भी इंटरनेशनल मैटर मैं कहूँ इसका मतलब ये होता है, मैं ये बता रहा हूँ तुमको, इंटरनेशनल, इंटरनेशनल कमर्शियल arbitration. याद रखना, इंटरनेशनल मैटर्स मतलब इंटरनेशनल कमर्शियल arbitration. तभी जाके सुप्रीम कोर्ट अपॉइंट करता है किसी arbitration इंस्टीट्यूशन को जो कि इंटरनेशनल कमर्शियल arbitration देखता है। एंड जो नेशनल वाला है, जो कि मतलब लोकल वाले, नेशनल वाले, इंटरनेशनल वाले नहीं, वो हाई कोर्ट, हाई कोर्ट ने जिस arbitration इंस्टीट्यूशन को अपॉइंट कर रखा है वो। अब देखो, तुम हो एक, तुम हो एक इंसान, ठीक है, जिसने कॉन्ट्रैक्ट किया और कॉन्ट्रैक्ट तुम्हारा सक्सेसफुल नहीं हुआ, तुमको इसका सोल्यूशन चाहिए, तो तुमने सोचा arbitration से करेंगे। अब तुम arbitration के लिए आर्बिट्रेटर भी अपॉइंट नहीं कर पा रहे हो, तो तुम किसके पास जाओगे? उन आर्बिट्रे आप तुम जाओगे आर्बिट्रे arbitration इंस्टीट्यूशन के पास। अब कौन से वाले arbitration इंस्टीट्यूशन? इंटरनेशनल मैटर्स जो डील करते हैं उन उनके पास जाओगे या नेशनल मैटर्स जो डील करते हैं उनके पास? तो नेशनल मैटर्स जो डील करते हैं उनके पास जाओगे, और वो जो नेशनल मैटर्स डील करते हैं ना, उन arbitration इंस्टीट्यूशन को हाई कोर्ट अपॉइंट करता है, और जिन मैटर्स को इंटरनेशनल वाले हैं वो सुप्रीम कोर्ट अपॉइंट करता है। अब इंटरनेशनल कमर्शियल arbitration का मतलब समझो। इंटरनेशनल कमर्शियल arbitration का मतलब होता है any one of both the party, any one of both the party, ठीक है, क्या बताओ, any one of both the party belongs to to a foreign land. आप ऐसे इस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो जो फॉरेन लैंड के साथ, फॉरेन लैंड के साथ जो है आपने कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है, फॉरेन लैंड के साथ रिलेशन है तुम्हारा, किसी प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट, तो, तो इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स है ना ये, ठीक है, तो तुम वो इंटरनेशनल कमर्शियल arbitration सॉल्व करता है उस चीज़ को। क्या ये समझ में आ रहा है? कोई टेंशन वाली बात नहीं, बहुत ज़्यादा बवाल हो रहा है सर। ओके सुनो, ये पूरा था तुम्हारा राम कथा जो हम लोगों ने सीखा है ये Arbitration का। अब यहाँ से यहाँ तक जो मैंने यहाँ पे पूरा यहाँ पे करवाया है ना, ये वाला, ये तुमको लिख लेना है कहीं पे, ठीक है, ये तुमको लिख लेना है कहीं पे, अच्छे से लिख लेना है। अभी ख़त्म नहीं हुआ है, कुछ चीज़ें मैं तुमको एक्सप्लेन करूँगा। देखो तुम हो ढीठ इंसान, क्या बताऊँ ना, ढीठ कौन से कैटेगरी के इंसान हो तुम भाई मेरे? ढीठ इंसान है सर हम। अच्छा तुम हो ढीठ इंसान। अब कुछ ऐसे केसेस देखेंगे जहाँ पे केस वन, ठीक है, failed to appoint arbitrator, failed to appoint arbitrator. तो तुमने क्या किया, अगर तुम फेल हो गए आर्बिट्रेटर अपॉइंट होने में, अपॉइंट करने में, तो तुम जाओगे आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशन या फिर Arbitration इंस्टीट्यूशन, Arbitration इंस्टीट्यूशन, ठीक है। अब अगर नेशनल मैटर्स है तो नॉर्मल वाले के पास जाओगे, अगर इंटरनेशनल मैटर्स है तो सुप्रीम कोर्ट वाले के पास जाओगे, ठीक है। अच्छा, हाई कोर्ट वाले ये सुप्रीम कोर्ट वाले, ठीक है, इतना समझ में आ रहा है। Case two, didn't like the arbitrator sent by the arbitration institution. Arbitration institution ने जो तुमको भेजा है आर्बिट्रेटर, तुमको पसंद नहीं आया। सर इतना इतना ज़्यादा मेरे मेरे को ध्यान रखते क्या सर, मतलब मेरे को अगर पसंद नहीं आया Arbitration इंस्टीट्यूशन वाले आर्बिट्रेटर, हम लोग उसको रिजेक्ट कर सकते हैं? आंसर है यस, आंसर है ऑफकोर्स भाई मेरे, आंसर है ऑफकोर्स भाई मेरे कि यस, आर्बिट्रेटर जो तुमको अपॉइंट किया गया है by the arbitration institution, you didn't like it, then you can reject that arbitrator. तुम रिजेक्ट कर सकते हो उसको, ठीक है, तुम रिजेक्ट कर सकते हो। जो आर्बिट्रेटर, देखो बहुत अच्छे से देखना है, जो आर्बिट्रेटर Arbitration इंस्टीट्यूशन ने भेजा है उसको तुम दो प्रकार से, दो प्रकार के एक्शन दे सकते हो। पहला एक्शन है कि तुमने अग्री किया, ठीक है मैं मानता हूँ कि ये मेरा आर्बिट्रेटर है, मेरे को पसंद है। दूसरा है तुमने डिसअग्री किया। डिसअग्री का मतलब होता है चैलेंज करना, समझ में आ रहा है? डिसअग्री का मतलब होता है चैलेंज करना। तो अगर तुमने अग्री किया तो तुम्हारा तो arbitration का जो प्रोसीडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर तुमने डिसअग्री किया तो टर्मिनेट हो जाएगा तुम्हारा आर्बिट्रेटर, टर्मिनेट दी आर्बिट्रेटर। सर एक बात बताओ ना, मेरे को आर्बिट्रेटर भेजा है उन्होंने, मैंने arbitration स्टार्ट भी करवा दिया है, मेरे को पहले पहले बहुत अच्छा लगता था, मैंने arbitration स्टार्ट करवा दिया, लेकिन अभी अभी जो है ना सर मेरे को आर्बिट्रेटर पसंद नहीं है, वो वाला आर्बिट्रेटर मेरे को पसंद नहीं आ रहा है सर, तो मैं क्या करूं? तो अगर बाई चांस तुम्हारा arbitration बिगिन हो चुका है, लेकिन तुम्हारा अब तुमको लग रहा है कि नहीं आर्बिट्रेटर तुम्हारे साथ धोखा दे रहा है या फिर अच्छा नहीं है, इम्प्रॉपर है आर्बिट्रेटर, तो तुम प्रोसीडिंग्स के बिटवीन में भी आर्बिट्रेटर को भेज सकते हो, टर्मिनेट कर सकते हो। समझ में आ रहा है? हाँ जी। Also terminate also in between the proceeding. तुम उसको भेज सकते हो वापस। तुम करो टर्मिनेट, भाई तुम टर्मिनेट हो चुके हो, हमको पसंद नहीं है, तुम दूसरा आर्बिट्रेटर भेजो। तो दूसरा आर्बिट्रेटर के लिए तुम अप्लाई कर सकते हो टू the arbitration institution, ठीक है। अच्छा एक चीज़ समझना, ये arbitration इंस्टीट्यूशन देखो हमारा चाचा जी तो है नहीं कि फ्री में करवा देगा, उसको तो पैसा वगैरह देना पड़ेगा। हाँ वो चार्जेस अलग अलग से आएंगे, ठीक है। ये है तुम्हारा, अब जाके कंप्लीट होता है तुम्हारा पूरा राम कथा ऑन arbitration, ठीक है। यहाँ पे ख़त्म होता है तुम्हारा प्रॉपर प्रॉपर arbitration. ये पूरा पूरा समझ में आ चुका है। मैं ना arbitration यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। मैं दो मिनट लूँगा। अभी जो conciliation कह सकते हो या फिर conciliation कह सकते हो, या तो conciliation कह सकते हो, दो मिनट में मैं ख़त्म करवा दूंगा। सुनो, समझा दूंगा एक बार। देखो ये जो conciliation है ना, ये क्या है पता है? कंसाइलिएशन भी एक प्रकार का मैकेनिज्म है जिससे डिस्प्यूट सॉल्व होता है। लेमन टर्म में मैं बताऊं तो कंसाइलिएशन जो है वो किया जाता है बाय कंसाइलिएटर, और ये जो बंदा रहता है ना, ये बीच का इंसान रहता है, बीच का इंसान। बीच का इंसान का मतलब होता है related to both the parties. Related to बताओ भाई मेरे, बोथ द पार्टीज, दोनों पार्टीज के साथ रिलेशन है, दोनों पार्टीज के साथ रिलेशन है, ठीक है। कंसाइलिएशन जो है ना वो normally normally is done by family members, family is normally done by family members, ठीक है। और ये फैमिली मैटर्स में ही सॉल्व होता है, फैमिली मैटर्स में ही झगड़ा लग गया, ठीक है। और ये नॉर्मली जो है ना वो एल्डर्स ऑफ द फैमिली वो देखते हैं इन सारी चीज़ को। कंसाइलिएशन, कंसाइलिएटर जो है वो एल्डर्स ऑफ द फैमिली बनते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर समझाओ ना सर, एग्जाम्पल इंडिया का या तो मैं कहूँ वर्ल्ड का सबसे बड़ा कॉन्साइलिएशन जो है वो हुआ है अंबानीस के बीच में। अंबानीस के बीच में हुआ है सबसे बड़ा कॉन्साइलिएशन। जब धीरूभाई अंबानी गुजर चुके थे तब अनिल अंबानी एंड मुकेश अंबानी के बीच में सारे कंपनीज जो है ना वो स्प्लिट हुआ। छोटे छोटे सारे कंपनीज जो है, मैक्सिमम कंपनीज गया अनिल के पास, लेकिन सारे छोटे छोटे कंपनीज थे। एंड बड़े बड़े कंपनीज दो तीन चार वो गए मुकेश के पास, जैसे कि रिलायंस वो आया मुकेश भाई के हाथ में। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? तो ऐसे होता है। और इनका कंसाइलेशन किया गया था बाय देयर मदर। ये है कंसाइलेशन का छोटा सा एक हिस्सा जिससे तुमको कंसाइलेशन मैंने एक्सप्लेन कर दिया। Arbitration भी खत्म हो चुका है। एक चीज़ बहुत ध्यान देना, ये वीडियो अपलोड हो रहा है यूट्यूब पे सारे डाउट्स क्लियर करने के लिए, और यहाँ से भी तुम अगर एग्जामिनेशन में लिख दोगे ना, ये भी समझ के अगर तुम चले गए एग्जामिनेशन में, तब भी तुम बहुत अच्छे प्रकार से ना मार्क्स स्कोर कर पाओगे। लेकिन ये सफिशिएंट इसलिए नहीं है क्योंकि जैसे अवार्ड मैंने एक्सप्लेन किया ना कि अवार्ड होता है, उसको कहा जाता है अवार्ड। जो जजमेंट देता है हमारे, किसने बताओ ना, जो जजमेंट देता है बाय दी आर्बिट्रेटर, उसको हम लोग कहते हैं अवार्ड, ना कि डिक्री या फिर ऑर्डर, उसको उसको हम लोग कहते हैं अवार्ड। तो ये जो अवार्ड है उसका भी बहुत सारा फीचर्स है, वो सारे एक्सप्लेन किया गया है यहाँ पे। एंड भी बहुत सारे छोटे छोटे चीज़ें हैं जो आपको ये कंप्लीट चैप्टर पढ़ना होगा तब जाके तुमको ये आएगा सारा चीज़, ठीक है। ये पूरा एक्सप्लेन हो चुका है। यही से तुम अगर चार्ट बना के तुम पढ़ लोगे ना भाई मेरे, वही काफ़ी है। अच्छा, ये वीडियो मैं इसको कंटिन्यू तभी करूँगा अगर इस वीडियो में थर्टी प्लस स्टूडेंट ने कमेंट किया for the second part of this video, वरना फर्स्ट पार्ट भी काफ़ी है आपके लिए, आपको सेकंड पार्ट चाहिए नहीं। सेकंड पार्ट तभी लाऊंगा अगर थर्टी प्लस स्टूडेंट ने कमेंट किया इस वीडियो के नीचे कि मेरे को चाहिए Arbitration का और बताओ सर। मेरे को नहीं लगता कि इस वीडियो दे-, इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ज़िंदगी में कभी भी Arbitration के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन रहेगा या फिर डाउट रहेगा, ठीक है। अगर वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो लाइक कर देना। लाइक का टारगेट रखते हैं हम लोग कम से कम पचास, पचास प्लस, ठीक है, पचास प्लस लाइक का टारगेट रखते हैं एंड थर्टी प्लस कमेंट। अगर इतना आ रहा है तो काफ़ी है मेरे लिए, मैं खुश हूँ भाई मेरे। मैं आपको सेकंड वीडियो बना के दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं भाई मेरे। Thank you so so much everyone, happy learning guys, bye bye.